Hello students, myself Ratesh Jangid, team physics CLC। Upon part TEST3 जो है DIAMOND TEST SERIES का, उसका अपन सॉल्यूशन कर रहे हैं। उसके अंदर अपने टॉपिक्स जो हैं वो हीट है, वेव है, एसएचएम है। ओके, तो अपन उसको स्टार्ट करते हैं। अपना पहला ही क्वेश्चन जो है वो थर्मोमेट्री, तापमापी जिसको बोलते हैं, वहां से है। तो अपने को एक ग्राफ बनाना है, ओके, सेल्सियस में और फ़ारेनहाइट में। फ़ारेनहाइट वाला होना चाहिए ऑन वाई एक्सिस और सेल्सियस होना चाहिए ऑन एक्स एक्सिस। सबसे पहले तो अपन ये देखें कि इनके अंदर रिलेशन क्या होगा। तो अपन सब जानते हैं टी सी मतलब सेल्सियस में temperature 100, T F minus thirty two upon one eighty, ये होगा अपना T C upon five, T F minus thirty two upon nine. इसको अगर अपन सॉल्व करें, टी एफ की वैल्यू कैलकुलेट करें तो टी एफ इक्वल टू आएगा nine by five into T F plus thirty two. अब अपन जानते हैं स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन जनरल जो होती है y equal to M X plus C. तो वाई एक्सिस पे अपना हो गया T F, X sorry Y axis पे अपना टी एफ, एक्स एक्सिस पे अपना आ गया टी सी, और यहां पर m इक्वल टू आ गया नाइन बाई फाइव, ये इसका स्लोप हो गया। स्लोप आ रहा है प्लस में, प्लस में आने का मतलब लाइन जो है वो राइट साइड की तरफ झुकी हुई होगी, और ये कहलाता है अपना intercept on Y axis. Y axis के ऊपर जो अंतःखंड होता है वो। तो अगर अपन इसका ग्राफ बनाते हैं तो वाई एक्सिस के ऊपर अपना एक्स एक्सिस पे टी सी आ गया, वाई एक्सिस पे अपना टी एफ आ गया, इंटरसेप्ट प्लस में आएगा जो कि 32 के इक्वल होगा, और अपनी जो स्ट्रेट लाइन आएगी वो राइट साइड की तरफ झुकी हुई होगी। ओके, तो यहां पर जो ऑप्शन है उसके according in the line intercept the X axis, तो लाइन जो है वो इंटरसेप्ट किसको कर रही है, तो इंटरसेप्ट कौन सी एक्सिस को कर रही है, वाई एक्सिस को। तो अपना आ जाएगा the line intercept the Y axis, तो वाई एक्सिस पर ये जो है वो इंटरसेप्ट कर रही है। ओके, नेक्स्ट अपना है <clears throat> लेटेंट हीट दे रखी है, ठीक है, पावर अपने को पूछा है, टाइम अपने को दे रखा है सब। तो यहां पर आप देखिए अपन जानते हैं कि Q इक्वल टू, अगर ये आइस मेल्ट होती है 60 ग्राम आइस, तो मेल्ट होने के लिए जो अपने को हीट चाहिए वो चाहिए M L F. L F जो है वो अपनी latent heat of fusion. Mass अपने को दे रखा है 60 ग्राम, ये अपन जानते हैं 80 है, लेकिन ये 80 कैलोरी पर ग्राम और ये ग्राम, तो अपन इसको सोल्व करें तो ये बचेगा 4800 कैलोरी। अगर इसको जूल में कन्वर्ट करें तो 4800 इंटू 4.2 और ये आ जाएगा जूल में। ओके, अपने को पूछा है पावर, पावर इक्वल टू अपन जानते हैं वर्क अप, वर्क अपॉन टाइम या एनर्जी अपॉन हीट अपॉन, सब एक ही बात है, अपॉन टाइम। तो ये अपना आ जाएगा 4800 इंटू 4.2 अपॉन सिक्सटी पर मिनट पूछा है तो सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, टाइम को सेकंड में रखेंगे। तो ये अब अपनी जो यूनिट आ गई वो आ गई जूल अपॉन सेकंड, और अपन जानते हैं जूल अपॉन सेकंड जो होता है वो किसके इक्वल होता है, वोट के। और जब अपन इसको सॉल्व कर लेंगे तो आप देखिए इसमें आ जाएगा, ये अपने पास आ गया कितना, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, वन जीरो टू जीरो, ठीक है, ये एट जीरो आ गया इंटू फोर पॉइंट टू से आप इसको मल्टीप्लाई कर लो तो ये देख लो आपका आ जाएगा थ्री थ्री सिक्स वोट के इक्वल, ये आपका आंसर होगा। ओके, इजी क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं। ओके, नेक्स्ट है, दो लिक्विड है अपने पास, ए और बी, ए और बी अपने पास दो लिक्विड है। ए का टेम्परेचर है अपने पास 32 डिग्री सेल्सियस, बी का टेम्परेचर 24 डिग्री सेल्सियस। ओके, अब यहां पर कह रहा है कि इन दोनों के इक्वल मास, दोनों के समान मास को मिलाया गया तो मिक्सचर का टेम्परेचर 28 हो गया, स्पेसिफिक हीट का रेशियो, अब इनका टेम्परेचर हो गया कितना, 28 डिग्री सेल्सियस मिक्सचर का, तो इसका टेम्परेचर जो डिक्रीज हुआ है, डिक्रीज हुआ है, इसका मतलब हीट ने हीट को रिलीज किया और इसने हीट को क्या किया, बी ने अब्जॉर्ब किया है। और अपन जानते हैं क्यू क्यू की वैल्यू जो होती है वो होती है एम एस डेल्टा थीटा, अगर टेम्परेचर चेंज होता है तो। तो एक ने जितनी हीट को रिलीज किया दूसरे ने उतने ही को क्या किया, अब्जॉर्ब किया, तो दोनों की वैल्यू अगर अपन इक्वल करें Q A upon Q B, mass दोनों के सेम है, एस की specific heat A, temperature A का 32 से 28, इसका मतलब 4 डिग्री सेल्सियस इसका चेंज हो गया, ठीक है। और यहां पर एम, ये एस बी, और यहां पर भी टेम्परेचर इंक्रीज होकर जो है 24 से 28 हो गया, तो 4 डिग्री सेल्सियस इसका भी चेंज हो गया। तो स्पेसिफिक हीट का जो रेशियो पूछा है S A upon S B and it is 1 या 1 बाई 1 आप लिख सकते हो, एक ही बात है। तो यहाँ पर जो आंसर अपना होगा वो थ्री थर्ड आ जाएगा, one ratio one. Okay, next question, bimetallic strip को हीट करते हैं तो ये किधर बेंड होगी? बाईमेटेलिक स्ट्रिप इस तरह से मान सकते हो आप, ये आपके पास बाईमेटेलिक यहां से ये है, मान लीजिए इसका एक्सपेंशन कोफिशिएंट अल्फा वन, इसका एक्सपेंशन कोफिशिएंट जो है वो अल्फा टू है, और मान लो अपने पास अल्फा वन ज्यादा है अल्फा टू से, तो जिसका अल्फा बीटा या गामा जो ज्यादा होगा इसका मतलब वो सेम टेम्परेचर के लिए ज्यादा एक्सपेंड होगा, ज्यादा फैलेगा। तो यहां पर अपने पास अल्फा ज्यादा फैलेगा, सॉरी ये वाली मेटल अल्फा वन वाली ज्यादा फैलेगी, अल्फा टू वाली कम फैलेगी। तो जब इसको गर्म करेंगे तो ये इस तरह से बेंड हो जाएगी कि ये अल्फा वन वाली की लेंथ ज्यादा बढ़े, तो यहाँ पर ये अल्फा वन वाली और ये अल्फा टू, इसका मतलब हमेशा उस साइड में बेंड होती है जिसका अल्फा का वैल्यू क्या होता है, कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बेंड जो हो गई, bend towards the metal with lower thermal expansion, तो इसका आंसर अपना कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट, कि जिसके लिए प्रसार गुणांक जो है वो कम होगा उसकी तरफ मुड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए अपने पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है वो सॉलिड बॉडी का दे रखा है, अल्फा लीनियर एक्सपेंशन कोफिशिएंट अपना, ओके। चेंज अपने को टेम्परेचर इतना चेंज करें तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया में कितना चेंज आएगा, जड़त्व आघूर्ण में कितना चेंज आएगा, वो अपने को बताना है। देखो कोई भी बॉडी अपन लें, टेम्परेचर चेंज करने पर अपने को पता है मास कभी भी चेंज नहीं होता, तो चाहे आप कोई भी बॉडी ले, अगर अपन रिंग लेंगे तो एम आर स्क्वायर आएगा, डिस्क लेंगे half M R square, solid sphere लेंगे तो two by five M R square, कोई भी बॉडी ले तो टू बाई फाइव और ये नंबर, नंबर चेंज नहीं होगा, मास चेंज नहीं होता कभी भी, तो I proportional to R square, body कोई भी हो इसके लिए सबके लिए सेम आंसर यहां पर होगा। तो यहां से अगर अपन इसको डिफरेंशिएट करें तो delta I upon I equal to हो गया two into delta R upon R, तो यहां पर यह आ गया delta I upon I equal to two. अब देखो अपन अल्फा जानते हैं, अल्फा इक्वल टू होता है delta L upon L into delta theta. अब एल आप सर्क्यूमफ्रेंस को ले सकते हो तो टू पाई आर आएगा, फिर वहां पर टू पाई आर कांस्टेंट होगा, और वैसे भी अपन जानते हैं रेडियस वन डी क्वांटिटी है, लेंथ भी वन डी क्वांटिटी है, तो वन डी यहाँ पर लेंथ की जगह आप रेडियस लोगे तो भी कोई बात नहीं है, same delta L upon L की जगह डेल्टा एल अपॉन एल अपन जानते हैं क्या होता है, अल्फा डेल्टा थीटा, ठीक है। डेल्टा थीटा यहाँ पर टेम्परेचर में चेंज है, यहाँ डेल्टा टी दे रखा है तो अपन डेल्टा टी ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। तो अब ये वैल्यू पुट करते हैं तो डेल्टा आर अपॉन आर की जगह ये पुट कर सकते हैं अपन, तो यहां पर तो डेल्टा आर अपॉन आर की जगह क्या लिखेंगे, alpha temperature change delta T दे रखा है तो डेल्टा टी ले लेंगे, तो यहां से डेल्टा आई की वैल्यू आएगी two I alpha delta I T. तो मैंने बड़ा बताया कि बॉडी चाहे कोई भी हो, वस्तु कोई भी हो, उन सब के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया जड़त्व आघूर्ण में जो परिवर्तन आएगा, चेंज आएगा, वो हमेशा two I alpha delta T के इक्वल होगा। तो अपना आंसर इसका जो होगा वो थर्ड होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, सेल्सियस में temperature increasing in Celsius one degree Celsius then temperature increasing on Kelvin. ये हमेशा ध्यान रखो, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि सेल्सियस और केल्विन के अंदर टेम्परेचर चेंज हमेशा सेम होता है। टेम्परेचर की वैल्यू डिफरेंट होगी लेकिन टेम्परेचर चेंज हमेशा सेम होगा, क्योंकि टेम्परेचर चेंज के लिए अगर अपन फॉर्मूला लेते हैं तो delta T C upon hundred होगा, आपका फ़ारेनहाइट में delta T F upon one eighty होगा, या डेल्टा टी के, के का मतलब केल्विन, ठीक है, एफ का मतलब फ़ारेनहाइट, सी का मतलब सेल्सियस। अब ये चेंज आपका टेम्परेचर आप देख लो, जब अपन इन दोनों को यूज करेंगे तो यहाँ से 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा, तो डेल्टा टी के की वैल्यू जो आएगी ये डेल्टा टी सी के इक्वल होगी। मतलब ये हमेशा ध्यान रख लो, change in temperature in Celsius and Kelvin हमेशा सेम होंगे, लेकिन टेम्परेचर की वैल्यू डिफरेंट होगी। तो यहाँ पर 1 डिग्री सेल्सियस है तो ये 1 केल्विन के इक्वल ही आ जाएगा। Okay, next question, constant volume gas thermometer है, प्रेशर रीडिंग ऑफ इनकी दे रखी है 0 पर और 100 पर जो भी रीडिंग है वो ये दे रखी है। तो किस प्रेशर जब ये है तो टेम्परेचर क्या होगा? तो देखो कोई भी अपन जानते हैं कि जब थर्मामीटर अपन बनाते हैं तो कोई ऐसी क्वांटिटी लेते हैं जो ताप के साथ टेम्परेचर के साथ लीनियरली चेंज हो, जो वन पावर पे डिपेंड होती है। वो वॉल्यूम भी हो सकता है, प्रेशर भी हो सकता है, रेजिस्टेंस भी हो सकता है, लेंथ भी हो सकता है, कुछ भी। यहाँ पर इसने प्रेशर की फॉर्म में दिया है, तो अपन जानते हैं कि डिग्री सेल्सियस में जो वैल्यू होती है वो होती है X T minus X naught upon X hundred minus X naught into hundred degree Celsius. यहाँ पर एक्स टी, आप एक्स की जगह कुछ भी ले सकते हो, रेजिस्टेंस, लेंथ, प्रेशर, वॉल्यूम जो भी दे रखा है। यहाँ आपको प्रेशर दे रखा है, तो प्रेशर का मतलब टी डिग्री पर प्रेशर, जीरो पर प्रेशर, हंड्रेड पर प्रेशर, माइनस जीरो पर प्रेशर और into hundred degree Celsius. Value put कर देते हैं, सिक्सटी के लिए पूछा है तो सिक्सटी, जीरो पर आपको दे रखा है फिफ्टी, फिफ्टी कर दो, हंड्रेड पर आपको ninety, ninety minus fifty into hundred degree Celsius. तो ये आप देख लीजिए कितना बच जाएगा, वो ये हो गया टेन, ये आ गया फोर्टी, वन बाई फोर, तो ये आपका आंसर आ गया ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो आप ये फॉर्मूला ध्यान रखो। अब आपको जो भी कुछ दे रखा हो वो अपन यूज कर सकते हैं, प्रेशर वॉल्यूम वगैरह। ओके, नहीं तो अपना आंसर आ गया twenty five degree means first. Okay, next question, two solid sphere of same material, same material के बने हैं, इसका मतलब गामा, डेंसिटी, स्पेसिफिक हीट, इन सब की क्या होगी, सेम होगी। एक वन इज होलो, एक खोखला है, दूसरा सॉलिड है, इनको सेम हीट दिया गया, they are heated to the same temperature, sorry same temperature तक इनको हीट की जो है उष्मा दी गई, हीट दी गई, तो इनमें कौन सा ज्यादा एक्सपेंड होगा? तो देखो अपन सीधा से जानते हैं वॉल्यूम में जो चेंज आएगा, वॉल्यूम में जो चेंज आता है वो होता है V gamma delta theta. Delta theta temperature में चेंज है, मटेरियल सेम है अपना, सॉरी मटेरियल अपना सेम है तो गामा सेम हो गया। अब यहां पर क्या बोल रहा है, दोनों जो हैं हैव द सेम रेडियस, इनकी रेडियस सेम है, तो वॉल्यूम जो है वो भी क्या हो गया, सेम आ गया। तो सारी क्वांटिटीज यहां पर अपने को दिख रही है सेम है, तो चेंज इन वॉल्यूम जो आएगा वो दोनों के अंदर सेम आएगा, समान ही आएगा। और वो कब, जब दोनों को टेम्परेचर सेम दिया गया।
लेकिन अगर मान लो ये तो यहाँ तो चलो दिस <clears throat> दोनों क्या आएगा, expansion is same for both, तो दोनों के अंदर एक्सपेंशन की वैल्यू जो आएगी वो सेम आएगी। लेकिन मान लो यहाँ पर टेम्परेचर की जगह आपको बोलता है कि सेम हीट दी गई, दोनों को समान ऊष्मा दी गई, तो आंसर अपना ये नहीं होता, क्योंकि अपन जानते हैं कि ऊष्मा डेल्टा क्यू इक्वल टू आपका होता है एम एस डेल्टा थीटा। तो आप डेल्टा थीटा की जगह अपन क्या यूज करेंगे, delta V, V gamma, delta theta की जगह आप क्या यूज करेंगे, delta Q upon M S. ठीक है, इसका आंसर तो आ गया। मतलब अगर सेम हीट दी जाए तब की बात कर रहे हैं, तो हीट आपने सेम दे दी, सेम मटेरियल, दोनों कांस्टेंट वॉल्यूम, तो यहाँ पर सेम हीट के लिए इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मास आएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। और जो होलो है उसका मास कम होगा तो वो एक्सपेंशन ज्यादा होगा। तो सेम टेम्परेचर अगर अपन देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, दोनों के अंदर एक्सपेंशन सेम होगा, लेकिन सेम हीट देंगे तो एक्सपेंशन ज्यादा किसमें आएगा, होलो में, क्योंकि उसका मास कम होता है। तो हालाँकि इसका आंसर तो यही होगा अपना थर्ड जो है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब वो <clears throat> इसी टाइप का आ गया है, क्या आपको दे रखा PT square equal to कौन दे, कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन। तो अपन जानते हैं वॉल्यूम एक्सपेंशन कोफिशिएंट गामा की वैल्यू क्या होती है, delta V upon V into delta T, temperature अपन ये ले लेते हैं डेल्टा टी थीटा की जगह। तो आपको ये, इसका मतलब आपको ये वैल्यू चाहिए। अब इसके अंदर अपने को दिख रहा है कहीं पर भी जो है वो वॉल्यूम नहीं आ रहा, तो अपन क्या करते हैं कि आइडियल गैस इक्वेशन से यहाँ से वॉल्यूम लाते हैं, मतलब प्रेशर की वैल्यू, तो mu R T upon V अपन जानते हैं T square equal to constant, तो यहाँ से ये कांस्टेंट मान लेते हैं, तो ये आ गया T cube proportional to V या V proportional to T cube. इसको सोल्व करते हैं तो ये आएगा delta V upon V equal to three delta T upon T. ठीक है, <clears throat> डिफरेंशिएशन किया है, अवकलन अपन ने किया है, सब जानते हैं, एरर वगैरह में खूब किए इस तरह के। तो डेल्टा वी अपॉन we और ये आ जाएगा डेल्टा टी, ये डेल्टा टी आ जाएगा, तो ये बच गया थ्री बाई टी के, और ये अपन जानते हैं क्या होता है गामा, तो गामा की वैल्यू आ गई थ्री बाई टी, तो अपना आंसर आ जाएगा three by T, means third आपका ऑप्शन करेक्ट होगा। Okay, next question, beaker is completely filled with water, चार डिग्री पर भरा गया। अपन जानते हैं कि जब जो वाटर है वो चार जीरो से चार तक क्या होता है, उसकी डेंसिटी जो है वो बढ़ती जाती है, उसका वॉल्यूम कम होता जाता है, उसके बाद वॉल्यूम वापस बढ़ने लग जाता है। चार डिग्री सेल्सियस पर वॉल्यूम मिनिमम और डेंसिटी जो है वो मैक्सिमम होती है। अब ये कह रहा है कि ये ओवरफ्लो कब होगा, पहले ये पूरा भरा हुआ है, और ये कितने पर है, 4 डिग्री सेल्सियस। अब आप टेम्परेचर 4 से कम ले जाओगे, ठीक है, 4 पर डेंसिटी मैक्सिमम है, वॉल्यूम जो है वो मिनिमम है, तो 4 से कम करेंगे तो भी वॉल्यूम बढ़ेगा, तो वॉल्यूम बढ़ेगा तो क्या होने लग जाएगा, ओवरफ्लो होने लग जाएगा, क्योंकि डेंसिटी का अपन जानते हैं ग्राफ ये आता है 4 डिग्री सेल्सियस डेंसिटी, ठीक है, और वॉल्यूम का इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा, ठीक है, ये इस टाइप का 4 डिग्री सेल्सियस वॉल्यूम। तो <clears throat> 4 से आप कम करोगे तो भी वॉल्यूम बढ़ेगा, 4 से ज्यादा टेम्परेचर बढ़ाओगे तो भी वॉल्यूम बढ़ेगा, दोनों ही केस में वॉल्यूम बढ़ेगा। इसका मतलब दोनों ही केसेस के अंदर क्या होगा, ये ओवरफ्लो होगा। तो कहने का मतलब है हीटेड अबव 4 डिग्री तो भी ओवरफ्लो होगा, कूल बिलो 4 डिग्री 4 से कम टेम्परेचर करें तो भी डेफिनेटली क्या होगा, ये इसका मतलब आपका दोनों ही केसेज आ रहा है, इसका मतलब बहुत दोनों है, दोनों केस आ गए, इसका मतलब आपका आंसर होगा third. Okay, next question, water use to cool radiator, ठीक है, और इसका रीजन अपन सब जानते हैं, सिंपल सा है कि इसकी स्पेसिफिक हीट बहुत ज्यादा होती है, ठीक है, स्पेसिफिक हीट ज्यादा होने के लिए ही ये ज्यादा से ज्यादा बहुत ज्यादा हीट को क्या कर सकता है, अब्जॉर्ब कर सकता है, इसीलिए इसको कूलेंट के रूप में यूज करते हैं। तो अपना it high specific heat, heat high specific heat ज्यादा होती है, इसका आंसर, ठीक है। डेंसिटी वगैरह तो ये चेंज होती रहती है, तो अपन नहीं कह सकते लोअर होती है। ओके, नेक्स्ट है, एक बुलेट जो है वो 10 ग्राम के ट्रेवलिंग इतनी स्पीड से चल रही है, एक वुडन ब्लॉक से टकराकर रेस्ट में आ जाती है, 50% हीट जो है वो अब्जॉर्ब हो गई, तो टेम्परेचर कितना चेंज होगा। देखो ये जो आएगा वो अपना W equal to J Q, जो जूल इक्वेशन है, जूल नियम जिसको बोलते हैं, जूल्स लॉ, उससे आता है। W work done, work क्या होगा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी जो भी है। J को बोलते हैं मैकेनिकल इक्विवेलेंट ऑफ हीट, ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक, ठीक है। Q की value M S delta theta M L, जो भी सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग। यहाँ पर टेम्परेचर चेंज हो रहा है, तो सबसे पहले तो अपन वर्क देखें। ये वुडन ब्लॉक है, आपकी बुलेट जो है वो एम मास के वी वेलोसिटी से चल रही है, चलकर इसमें आकर रुक गई, तो इसका मतलब वर्क जो आया वो आया आपका one by two M V square, change in kinetic energy, ठीक है। लेकिन ये कह रहा है कि इसका केवल 50% ही यूज हो रहा है, मतलब हाफ ही यूज हो रहा है, तो वन बाई टू और करेंगे यहाँ पर, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी तो ये हो गई, लेकिन ये पूरा बोलता तब तो ये यूज करते हैं, कितना बोल रहा है 50%। तो यहां पर अगर अपन इसको सॉल्व करेंगे तो this is one by four M V square. Temperature change होने पर हीट अपन सब जानते हैं एम एस डेल्टा थीटा या डेल्टा टी जो भी अपन लें, तो ये तो आ गया आपका one by four M V square equal to J, ये आ जाएगा M S delta theta, M से एम कैंसिल हो गया, तो आपने को डेल्टा थीटा की वैल्यू चाहिए, तो ये आएगा we square upon four J and S. V की वैल्यू आपको दे रखी है 300 मीटर पर सेकेंड, 300 का होल स्क्वायर। जे की वैल्यू 1 पुट करते हैं, ये 4 इंटू वन एस। देखो एस कभी भी सीजीएस में दे रखा, सॉरी एमकेएस में दे रखा हो जूल पर केजी उसमें, तो हमेशा ही ध्यान रखो जे की वैल्यू 1 पुट करेंगे अपन, ठीक है, क्योंकि ये जो जे आता है वो दोनों के यूनिट के अंदर डिफरेंस के कारण आता है। इसको आपने एमकेएस में ले लिया, इसको एमकेएस में जे वन, इसको सीजीएस में, इसको सीजीएस में जे वन, लेकिन अपने को एमकेएस में दे रखा है क्योंकि सारी चीजें ये एमकेएस में है, ये आपको एमकेएस में दे रखा है, तो सब कुछ ये भी एमकेएस में आ गया, ये भी एमकेएस में। जे हमेशा कितना होगा, 1 होगा। वैसे तो इसकी वैल्यू 4.18, ठीक है, जूल पर कैलोरी होती है, लेकिन दोनों की यूनिट सेम होने के कारण हमेशा 1 लेंगे, ये ध्यान रखना। तो यहाँ पर अब अपने पास क्या बचा, एस। एस कितना दे रखा है आपको, 150। इसको सॉल्व कर लेते हैं अपन, तो ये आएगा 9000 हो गया, ओके, और ये हो गया 600, 20 से 20 कैंसिल, तो ये शायद 150 डिग्री सेल्सियस, ये आपका आंसर होगा। 150 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन हो गया थर्ड। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा। गामा अपन जानते हैं, गामा इक्वल टू होता है, सिंपल सा है, सीपी अपॉन सीवी। फिर अपन जानते हैं CP minus CV equal to R K होता है, तो अपन सिंपल सा यहाँ से सीपी की वैल्यू देखें, गामा इंटू सीवी, ये पुट कर देते हैं, gamma CV minus CV equal to R, तो यहाँ से सीवी कॉमन आ गया, gamma minus one equal to R, तो अपना सीवी की वैल्यू आ गई R upon gamma minus one. Simple सा रिलेशन है, डायरेक्ट आप याद रखें इसको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कि द्रव ऑक्सीजन जो है उसको हीट किया अपन ने 50 से 300 तक कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर, तो अपने को ग्राफ पूछा है, अपन जानते हैं हीटिंग कर्व है ये, ठीक है, जनरली अपन ने आइस के लिए बनाया है, तो ये ऑक्सीजन वगैरह के लिए अपन इनिशियल टेम्परेचर आपको 50 केल्विन दे रखा है। उसके बाद पता है अपने को कि <clears throat> जो है उसके अंदर ये फेज चेंज होगा इसका, ठीक है, लिक्विड थी फिर गैसियस स्टेट में आएगी, तो फेज जब चेंज होता है तो टेम्परेचर हमेशा क्या रहता है, कांस्टेंट रहेगा। तो पहले इसका टेम्परेचर 50 से लेकर इंक्रीज होता गया 300 तक गया, ठीक है, उसके बाद इसकी फेज चेंज हो गई, उसके बाद में अगर जो फेज चेंज हो गई गैसियस स्टेट में आ गया, तो उसके बाद इसका टेम्परेचर आप इंक्रीज करते चले जाओ तो ये इंक्रीज हो जाएगा। आइस के लिए जनरली एक स्टेप और आती है क्योंकि वो सॉलिड से फिर लिक्विड फिर वेपर में कन्वर्ट होती है, तो यहाँ पर इसका लिए फर्स्ट ग्राफ अपना आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, दो फ्लास्क दे रखे हैं, जो ए है flask A is twice the flask second, इस मतलब ए का वॉल्यूम जो है we one equal to अपना है टू we to.
ठीक है, या इसको we to को वी माने तो टू we मान सकते हैं। This system is filled with an ideal gas, 100 degree temperature इतना है इतना रेस्पेक्टिवली, इसका टेम्परेचर सब अपने को दे रखा है इसके अंदर 100 200 kelvin. If the mass of the gas in flask 1 is V one B M, then the what is the mass of gas in flask 2। दो में अपने को चाहिए तो अपन आइडियल गैस इक्वेशन यूज करते हैं। आइडियल गैस इक्वेशन अपन जानते हैं पीवी इक्वल टू होता है mu R T, mu number of moles होते हैं, नंबर ऑफ मोल्स अपन ले सकते हैं mass upon molecular weight into R T, और ये आ गया पीवी। ठीक है, अब ये कह रहा है कि इसके अंदर अपने को मास ऑफ गैस पूछा है, तो देखो यहां पर आर कांस्टेंट गैस वो ही है, तो यहां पर जो अपने को <clears throat> कांस्टेंट प्रेशर है connected, if the mass of the gas in दे रखा है, तो अब देखिए एम जो आएगा, एम अपना जो आएगा मास, ये प्रोपोर्शनल टू आएगा we by T के, क्योंकि प्रेशर दोनों एक ही ट्यूब से कनेक्टेड हैं तो प्रेशर दोनों में सेम होगा। ठीक है, ये आप ध्यान रखिए। तो अब अपन लेते हैं mass of A equal to mass of B, ठीक है, सॉरी अपने को मास चाहिए तो रेशियो लेंगे, sorry M A upon M B. ठीक है, तो अब अपने को यह क्या चाहिए, V A volume upon temperature of A into temperature of B upon volume of B. अब अपने को जो भी दे रखा वो देख लेते हैं। Mass of the gas in flask 1, एक के अंदर एम है तो मैं यहां लिख रहा हूं इसको, अब यहां जगह नहीं है तो एम आ गया ए में, बी में आपको मास पूछा है, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ ए, ए का वॉल्यूम ट्वाइस है टू we, ठीक है, टेम्परेचर ऑफ ए कितना 100 इंटू यहां पर temperature of B, temperature of B अपने को दे रखा है 200 अपॉन यहां पर वॉल्यूम ऑफ बी, तो यहां पर वॉल्यूम ऑफ बी जो है वो वी के इक्वल माना है अपन ने, तो ये भी आ गया। तो आप देखिए यहां से अपने पास 4 आएगा, 4 आ गया, इसका मतलब मास ऑफ बी जो आएगा, मास ऑफ बी जो आएगा क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप देख लीजिए, ये आएगा एम बाई फोर के इक्वल। इसका मतलब बी के अंदर जो मास आएगा वो एम बाई फोर, मतलब ए का वन फोर्थ होगा, तो आपका आंसर इसके अंदर आ गया थर्ड। ठीक है, इनका रेशियो लेना अपने को, मैंने इक्वल कर दिया, सॉरी। ठीक है, ओके नेक्स्ट। अब देखिए the molar weight, molecular weight of a gas 44 है, वॉल्यूम ऑक्यूपाइड इतना हो गया, ठीक है, at 0 degree to atmosphere pressure will be, तो यहां पर अपने को पूछा है the volume occupied by 2.2 gram of the gas, तो अपन आइडियल गैस इक्वेशन काम में ले तो आइडियल गैस इक्वेशन अपनी होती है mu R T ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आपको प्रेशर दे रहे वी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। प्रेशर आपको दे रखा है टू एम ई है, चलो कन्वर्ट करेंगे इसको। तो ये आपका देखिए एम जो है, म्यू जो है वो अपन या तो ले सकते हैं mass upon molecular weight, number of molecules, volume दे रखा है तो वॉल्यूम। तो यहाँ पर आपका जो वॉल्यूम जो कितनी है 2.2 ग्राम, तो मास आपको दे रखा है 2.2 ग्राम, मोलिकुलर वेट कितना 44, क्योंकि अपन इस म्यू को लिख सकते हैं mass upon molecular weight into R T. Mass आपको 2.2, 44 इंटू are की वैल्यू अपन जानते हैं कितनी है 8.3, टेम्परेचर आपको 0 मींस 273 अपॉन प्रेशर 2 एटीएम है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर अगर सॉल्व करें तो अपन जानते हैं 1 ATM equal to approximate 1.01 into ten की पावर 5, तो ये 1.01 इंटू टेन की पावर 1 मान के करेंगे अप्रोक्सीमेट अपना आंसर 10 की पावर 5। ओके, इसको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो आप देख लीजिए अप्रोक्सीमेट आएगा 0.56 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर क्यूब, क्योंकि अपन ने सब एम के एस में लिया है, माइनस थ्री मीटर क्यूब आएगा। एंड इट इज अपन जानते हैं एक लीटर इक्वल टू होता है टेन की पावर थ्री सेंटीमीटर क्यूब या टेन की power minus three metre cube. तो अपन इसको ये भी लिख सकते हैं zero point five six litre. Okay, तो अपना आंसर इसके अंदर आएगा first. Next question, ideal gas का जो वॉल्यूम है एट जीरो डिग्री से बिकम ट्रिपल, तो ये कह रहा है वॉल्यूम जो आएगा become triple at constant pressure. P constant होता है तो अपन जानते हैं आइडियल गैस इक्वेशन से V proportional to क्या T। तो यहाँ पर जो अपने को बोल रहा है कि वॉल्यूम जो है वो ट्रिपल हो जाना चाहिए, तो डेफिनेटली टेम्परेचर भी ट्रिपल हो जाना चाहिए। इसका मतलब फाइनल जो टेम्परेचर आएगा इसके थ्री टाइम्स ऑफ इनिशियल, क्योंकि V proportional to T है, थ्री इंटू टू सेवेंटी थ्री और ये केल्विन में आएगा, ठीक है, नाइन, ये इतना आ गया। लेकिन आंसर अपना किसमें है, सेल्सियस में, तो इसमें माइनस टू सेवेंटी थ्री कर दो तो ये आएगा eight one nine minus two seventy three, ठीक है, और ये आंसर अपना आ गया डिग्री सेल्सियस में। तो आप देख लीजिए इसमें कितना आएगा। तो यहाँ पर <clears throat> अगर अपन इसको वैसे देख लो, डबल कर लो चाहे इसको या इसको सोल्व कर लो, तो ये आ जाएगा आपका, ये, ये सही किया ना अपना थ्री थ्री नाइन आ गया, वन आ गया, टू एट आ गया, ठीक है। इसमें से अपन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो अपना आ गया ये कितना सिक्स, ओके, ये आ गया फोर, ठीक है, और ये आ गया five degree Celsius, okay, answer आ गया फर्स्ट, सिंपल सा क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट देखिए, the pressure and temperature of two identical gas is P.
and T having volume V of each, they are mix, इन दोनों को मिक्स किया, ठीक है, the same volume and temperature, the pressure of the mixture, तो मिक्सचर का प्रेशर कितना हो गया, तो यहाँ पर देखिए दोनों गैसें जो हैं वो सेम प्रेशर पे है, सेम टेम्परेचर सेम वॉल्यूम, तो दोनों के अंदर नंबर ऑफ मोल्स भी क्या होंगे, सेम, क्योंकि यहाँ पर अपन म्यू इक्वल टू जानते हैं क्या होगा, PV equal to R T, same temperature volume pressure R constant होता है, तो इसका मतलब ये वैल्यू कांस्टेंट होगी दोनों में, या कह सकते हैं सेम होगी। तो दोनों गैसों के अंदर नंबर ऑफ मोल्स सेम है, उन दोनों को मिक्स करोगे तो नंबर ऑफ मोल्स क्या हो जाएंगे, डबल हो जाएंगे, बाकी चीजें वही आपने रखी, तो नंबर ऑफ जो कर दिया, तो इसमें प्रेशर के बारे में पूछ रहा है, तो P इक्वल टू अपन जानते हैं क्या आएगा, mu R T upon V K. Volume उतना ही रखा, टेम्परेचर उतना ही रखा, लेकिन मिक्स करने पर नंबर ऑफ मोल्स क्या हो गए, डबल हो गए, ठीक है, डबल हो गए तो प्रेशर भी क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। तो यहां पर आपका आंसर आ गया थर्ड, ओके, क्योंकि दो गैसों को मिक्स किया है यहां पर। नेक्स्ट आप देखिए ये आपके हीट ट्रांसमिशन का आ गया, दो रोड अपने को दे रखी है, सेम मटेरियल की बनी है, ठीक है, तो कंडक्टिविटी के की वैल्यू सेम होगी, सेम आपको क्रॉस सेक्शन दे रखा है, point A and B are maintain at different temperature पे हैं, ठीक है। The ratio of the heat transfer through the cross section of the semi, यहां से जो हीट जा रही है मान लीजिए एच वन, यहां से जो जा रही है आपका हीट करंट बोल देते हैं, ये एच टू है, ठीक है, इनका रेशियो पूछा है। तो देखो एच की वैल्यू अपन जानते हैं ये होता है K A cross section theta one minus two upon length. देखो सेम मटेरियल की क्वेश्चन में लिखा है, सेम क्रॉस सेक्शन है, यहां से यहां तक हीट इधर से जाए चाहे इधर से, टेम्परेचर यहां का यहां का डिफरेंस वो सेम रहेगा। कहने का मतलब है एच जो आएगा it is inversely proportional to L, तो H A upon H B, ये आएगा L B upon L A, L B, B यहां से ये अपन जानते हैं पाई आर हो गया, रेडियस आर माने तो ये एल ए हो गया, अगर इसकी रेडियस आर मानते हैं तो टू आर अपन जानते हैं, तो अपना आंसर आ जाएगा पाई बाई टू, ठीक है। तो हीट सिंपल सा क्वेश्चन है, हीट ट्रांसमिशन का है, ऑप्शन आपका आ गया थर्ड, ओके। आपका ये नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेम्परेचर को यहां से यहां तक बढ़ा दिया तो काइनेटिक एनर्जी अपन जानते हैं काइनेटिक एनर्जी है ये प्रोपोर्शनल टू टी के होती है, तो टी डैश अपॉन टी या K dash upon K, initial K final ये T dash upon T, T कितना कर दिया 927, तो इसको आप दो टू सेवेंटी थ्री और ऐड कर लो, दो सौ तिहत्तर और ऐड करेंगे तो ये हो गया 1227 मतलब 300, सिंपल सा है, तो ये 3 आ गया, तो काइनेटिक एनर्जी कितने टाइम्स हो गई, 3 टाइम्स हो गई, बिल्कुल सिंपल सा है। तो वन फोर्थ, सॉरी कितना 4 हो गया क्या, sorry sorry sorry, this is becomes 4 times, तो काइनेटिक एनर्जी हो गई 4, मैंने 3 कर दिया इसको 4 टाइम्स, ओके।
Next, the first law of thermodynamics is concerned with the conservation of, सबको पता है एनर्जी कंजर्वेशन, क्योंकि अपन जानते हैं किसी सिस्टम को अपन ने हीट दी, ठीक है, यहाँ पर हीट आपने दिया डेल्टा क्यू, कुछ हीट जो है वो क्या होगी, वर्क डन, कार्य में खर्च हो जाएगी, and rest of heat increase its internal energy, इसके इंटरनल जो आंतरिक ऊर्जा उसको बढ़ाएगी। और अपन जानते हैं कि delta Q equal to delta W plus D U अपन लेते हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि ये किस पर कंजर्वेशन है, इस, इसमें कंजर्व रहती है कौन, energy. Okay, 100 joule of heat is added to a gas, इतनी हीट अपन ने दी, इसका मतलब डेल्टा क्यू की वैल्यू आपके पास 110 प्लस में, whose internal energy change is this, तो इंटरनल एनर्जी चेंज हीट देने पर इंटरनल एनर्जी इंक्रीज होगी, तो this is plus 40 joule. तो एक्सटर्नल वर्क कितना हुआ, external work delta Q equal to, अभी भी किया है अपन ने फर्स्ट लॉ, बिल्कुल सिंपल है। तो ये देखिए आप 110, ये आपको पूछा गया है, सॉरी प्लस ये कितना 40, तो डेल्टा डब्ल्यू की वैल्यू आ गई प्लस 70 जूल, ये आपका आंसर हो गया 70 जूल। ओके, नेक्स्ट है free expansion of ideal gas. Gas का फ्री एक्सपेंशन क्या होता है, पहले तो इसको देखें। फ्री एक्सपेंशन का मतलब क्या होगा, आपके पास एक इंसुलेटेड चैम्बर है, इंसुलेटेड मतलब कोई हीट एक्सचेंज नहीं होता, न तो अंदर की हीट बाहर आएगी न बाहर के अंदर। यहाँ पर आपने क्या किया, एक गैस यहाँ पर फिलअप है, पहले इसको होल को बंद कर रखा अपन ने, ओके, ये, और यहाँ पर है वैक्यूम, वैक्यूम का मतलब P इक्वल टू जीरो, ठीक है, तो हीट एक्सचेंज नहीं हो रहा, इसका मतलब delta Q equal to zero. अब क्या होगा कि यहां से अपन एक बारीक होल बना दें तो यहां से गैस एक्सपेंड होके इसमें जाएगी, तो वर्क डन भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि अपन जानते हैं P into delta T की डीवी, P की वैल्यू कितनी जीरो, वैक्यूम है तो यहाँ पर डेल्टा डब्ल्यू जीरो। अब फर्स्ट लॉ काम में लें तो delta Q equal to delta W plus D U, तो अपने को दिख रहा है डी यू की वैल्यू क्या हो गई जीरो। इसका मतलब ये हो गया कि इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आता, और ये आइडियल गैस है तो इसके टेम्परेचर में भी कोई चेंज नहीं आएगा, क्योंकि आइडियल गैस की इंटरनल एनर्जी जो है वो केवल और केवल किस पे डिपेंड करती है, चेंज। तो कहने का सब कुछ इसमें जीरो होगा, W zero Q zero, internal energy में कोई चेंज नहीं होगा। ये कहलाता है free expansion of gas. Okay, in a thermodynamic system working substance is ideal gas. अभी भी देखो मैंने आपको बताया इंटरनल एनर्जी वाला, आइडियल गैस की इंटरनल एनर्जी जो है वो केवल और केवल काइनेटिक एनर्जी पे डिपेंड करती है, क्योंकि उनके मॉलिक्यूल्स के बीच में कोई अट्रैक्टिव फोर्स नहीं होता। क्योंकि देखो इंटरनल एनर्जी जो होती है वो मॉलिक्यूल्स की kinetic plus potential, potential energy जो आती है वो अट्रैक्टिव फोर्स के कारण। आइडियल गैस बोलते ही उसके हैं जिसके मॉलिक्यूल के बीच में कोई फोर्स नहीं होता, इसका मतलब उनकी इंटरनल एनर्जी जो है वो केवल किसकी फॉर्म में होती है, काइन, जो काइनेटिक, और काइनेटिक एनर्जी जो है यू जो है वो केवल काइनेटिक, और काइनेटिक एनर्जी केवल किस पे डिपेंड करती है, टेम्परेचर पे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आप ध्यान रखना। आइडियल गैस की इंटरनल एनर्जी केवल और केवल किस पे डिपेंड करती है, टेम्परेचर पे, और किसी क्वांटिटी पे डिपेंड नहीं करती। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूछ रहा है कि एनर्जी जो है वो किसकी फॉर्म में होगी, तो डेफिनेटली किसकी फॉर्म में होगी, ओनली काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में, ideal gas. Okay, next, in a thermodynamic process pressure of a fixed mass of gas is changed in such a manner that the gas release, gas ने रिलीज कर दी 20 जूल हीट, इसका मतलब डेल्टा क्यू की वैल्यू आपके पास आ गई माइनस बीस joule, and 8 joule of work is done on the gas. System पे वर्क किया तो सिस्टम पे वर्क किया तो ये आएगा माइनस का 8 joule. If the internal energy of the gas is was this initial internal energy, प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा दे रखी है तो फाइनल पूछिए इसमें, तो सिंपल सा है, फर्स्ट लॉ को यूज करें तो फर्स्ट लॉ अपन जानते हैं delta Q equal to delta W plus D U, तो ये आ गया माइनस का 20 माइनस का 8 प्लस डी यू, और ये आ गया डी यू की वैल्यू आपकी आ गई माइनस की 12 जूल। डी यू अपन जानते हैं U final minus U initial minus 12, तो आपका you final पूछा है, you initial plus का हो जाएगा माइनस का 12, ये आपका दे रखा है 30, 30 माइनस 12, तो ये आपका आंसर आ गया कितना, प्लस का 18 जूल। ये आपका आंसर, सिंपल क्वेश्चन है तो प्लस माइनस करना कोई दिक्कत नहीं। ओके, ऑप्शन हो गया आपका फर्स्ट। नेक्स्ट देखिए, the plot of intensity versus wavelength, ठीक है, और अपन जानते हैं कि ये ग्राफ जो है वो फेमस ग्राफ है, और ये वीन्स के लॉ के ऊपर जो है उससे अपन यहाँ पर अपन वीन्स लॉ यूज करेंगे, और अपन जानते हैं वीन्स लॉ होता है lambda is inversely proportional to temperature. तो ग्राफ का टेम्परेचर जितना चेंज होगा, ये लैम्डा एम लिखते हैं, ये इंटेंसिटी मैक्सिमम इंटेंसिटी के लिए वेवलेंथ, मैक्सिमम वेवलेंथ नहीं, this is the wavelength for maximum intensity. तो ये यहां पर देखिए इसकी वेवलेंथ ये आ रही है लैम्डा वन मान ले, इसकी वेवलेंथ यहां पर आ रही है लैम्डा थ्री मान लो, टू दे रखा तो इसको टू मान लो। सबसे कम वेवलेंथ लैम्डा वन, वेवलेंथ जितनी कम टेम्परेचर उतना ही ज्यादा। तो सिंपल सा है, सबसे ज्यादा टेम्परेचर कौन सा T one, then T three, then कौन सा टी टू, तो सबसे ज्यादा टेम्परेचर टी वन और सबसे कम है टी टू। तो ये अपने को ऑप्शन सेकंड में दिख रहा है, वीन्स लॉ के जो है वो इसमें यूज करेंगे। Okay, next question, the temperature inside a refrigerator, अंदर का ताप टी टू है, ठीक है, रूम टेम्परेचर। तो इसमें देखिए रेफ्रिजरेटर में अपन सब जानते हैं ये सोर्स होता है जो कि रूम ही होगा टी वन केल्विन, ये अपना सिंक होता है टी टू केल्विन, ठीक है। यहां से हीट अब्जॉर्ब करते हैं क्यू टू, एक्सटर्नल वर्क होता है बाह्य कार्य, इसको हीट मिल जाती है क्यू वन, और ये अपना वर्किंग सब्सटेंस वगैरह, ये अपना सब कुछ है। और यहाँ पर सोर्स का काम जो है वो अपना रूम ही करता है। अब आपको पूछ क्या रहा है, the amount of heat delivered to the room, room को कितनी हीट जो है वो डिलीवर की, एक जूल ऑफ इलेक्ट्रिकल कंजम्पशन। तो कहने वाला इलेक्ट्रिकल कंजम्पशन मतलब एक्सटर्नल वर्क, कहने का मतलब अपने को ये पूछ रहा है सीधा सा Q one upon W, Q one upon W की वैल्यू देखो आप, देखो यहां से ये Q2 अब्जॉर्ब की, W वर्क हुआ, Q1 इसको मिल गई, तो सीधा सा है अपन जान रहे हैं Q1 की वैल्यू जो आएगी वो किसके हो गई, W प्लस Q2 के। तो यहां से W की वैल्यू लेंगे तो वो आएगा Q1 plus minus Q2, ये वैल्यू भी पुट करते हैं तो ये आ गया आपका Q1 और ये आ गया Q1 माइनस Q2। अब अपन ये भी जानते हैं हीट इंजन से कार्नोट से, तो Q1 upon Q2 equal to किसके होता है T1 upon T2। तो अगर इनको अपन रेशियो वगैरह लेके लिखें तो अपन सिंपल सा ये लिख सकते हैं यहाँ पर T1 upon T1 minus T2। लेकिन आपको टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में दे रखे हैं तो इनको अपन कन्वर्ट करेंगे तो T1 की वैल्यू तो आपकी कितनी हो गई 273 प्लस T1 degree Celsius, ये आपका आ जाएगा 273 plus T1 minus 273 plus T2, और इसको सॉल्व करेंगे 273 कैंसिल हो जाएगा तो आपका आंसर आ गया 273 plus T1 upon 273 cancel हो गया तो T1 माइनस T2 के इक्वल। तो यहां से आपका ऑप्शन दिख रहा है T1 माइनस T2 और ये थर्ड, ठीक है। Next question, a system is taken state of C, C तक ले जाते हैं, दो तरफ से लेके गए, एक तो इधर से चल के यूं पहुंचे और एक अपन इधर से चल के यूं पहुंचे। ए पर आपको इंटरनल एनर्जी दे रखी है 10 जूल, यू की value U A equal to 10 joule. Along the path A D C, A D C amount of heat absorb, तो इसका मतलब डेल्टा Q1 की वैल्यू आपके पास आ गई 50 जूल एंड वर्क ऑब्टेन, जो वर्क आया वो आपका आ गया डेल्टा W इक्वल टू आ गया कितना 20 जूल। तो ए से यहां तक का अपन इंटरनल एनर्जी में चेंज जो है वो अपन कैलकुलेट कर लेते हैं। तो इंटरनल एनर्जी में जो चेंज है वो अपन कैलकुलेट करेंगे तो du की वैल्यू अपन जानते हैं क्या होता है, delta Q minus sorry तो यहाँ से देखिए अपने पास जो आएगा यहाँ पर ये आ जाएगा delta Q minus delta W, value put करते हैं 50 माइनस 20, ये आपके पास आ गया 30 जूल। इंटरनल एनर्जी में देखो अपन ए से चलकर सी तक पहुँचे, आप चाहे इधर से जाएँ चाहे इधर से, अपन जानते हैं कि इंटरनल एनर्जी में चेंज पाथ पे डिपेंड नहीं करता, तो इधर से जाओगे तो भी यही चेंज आएगा, यहाँ से जाएँगे तो भी इतना ही चेंज आएगा। फिर आपको क्या बोल रहा है, along the path A B C, A B C heat absorb इतनी कर दी, the amount of work done पूछ रहा है, हीट इंटरनल एनर्जी में चेंज इतना ही आएगा क्योंकि पाथ कोई भी हो ये पाथ पे डिपेंड नहीं करता। तो अपन सेकंड केस अब ये ले रहे हैं, तो अपन डेल्टा क्यू इक्वल टू एक बार फिर लगा देते हैं यही equation, delta W plus D U, delta Q 36, delta W आपको पूछा है, ये आ गया 30, तो डेल्टा डब्ल्यू की वैल्यू आ जाएगी कितनी, प्लस का 6 जूल, तो आपका आंसर होगा प्लस 6 जूल। ओके, तो ये आपका ऑप्शन आ गया फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो थर्मल कंडक्टिविटी किसकी ज्यादा होगी? ठीक है, देखो थर्मल कंडक्टिविटी उसी की ज्यादा होती है जिसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी सबसे ज्यादा होती है सिल्वर की, ठीक है, देन कॉपर, देन एल्यूमिनियम। तो सबसे ये इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछ रहा है, लेफ्ट टू राइट, तो सबसे ज्यादा इस कम ज्यादा फिर ज्यादा, ठीक है। तो थर्मल कंडक्टिविटी उसी की ज्यादा होगी जिसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ज्यादा होती है, और ये इंक्रीजिंग ऑर्डर ये सबसे ज्यादा किसकी होगी, एजी की। तो लेफ्ट से राइट चलने पर इंक्रीज होनी चाहिए। ओके, इंक्रीजिंग पूछा है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the heat is flowing throughout the cylindrical rod of same material. Same material है, diameter of the rod, diameter का रेशियो दे रखा है, लेंथ का रेशियो दे रखा है, temperature between their end is same, same है, the ratio of rate of flow of heat, तो Q इक्वल टू वापस वही Q rate of flow मतलब H ले लो, D Q by D T Q D T जिसको बोलते हैं, ये होगा K A theta one minus theta two upon length. Same material है, कांस्टेंट, ए क्रॉस सेक्शन यहाँ पर पाई आर स्क्वायर ले लेंगे, ठीक है, या रेडियस ले लो चाहे डायमीटर ले लो, टेम्परेचर सेम रखा है, इसका मतलब H जो आएगा inversely proportional to R square upon L. Diameter दे रखा है, डायमीटर डबल होगा तो रेडियस भी डबल होगी, आंसर डायमीटर लेना चाहो तो डायमीटर ले लो, एक ही बात है। तो यहाँ पर H one upon H two R one upon R two का whole square, L two upon L one. देखिए रेशियो दे रखा है वन टू डायमीटर का, तो one by two whole square. Length का रेशियो आपको दे रखा है कितना, टू वन, टू वन, लेकिन यहाँ पर वो L one upon L two है, ये L two upon L one आ गया, तो यहाँ पर ये भी कितना हो जाएगा वन बाई टू, तो ये आ गया वन बाई फोर, ये वन बाई टू, तो ये आ गया आपका कितना वन बाई एट। तो दोनों के अंदर हीट ट्रांसमिशन का रेशियो जो होगा वो वन रेशियो एट होगा। Okay, next the maximum acceleration. अभी आपने देखो एसएचएम के आगे अभी तक हीट के क्वेश्चन से, अभी अपना जो है वो एसएचएम के question. Maximum acceleration of particle in SHM is made twice, two times. Maximum acceleration अपन जानते हैं ए मैक्सिमम मैग्नीट्यूड ले रहा हूं मैं, ठीक है, और वो होता है omega square A magnitude only. Maximum speed जो है उसको कांस्टेंट रखना है, और अपन जानते हैं मैक्सिमम स्पीड जो होती है उसका मैग्नीट्यूड होता है ओमेगा ए, लेकिन ये कांस्टेंट रखनी है, तो इसको अपन ओमेगा ए इंटू ओमेगा, तो omega into omega A, omega A की जगह लिख देंगे वी मैक्सिमम और इंटू ओमेगा। अब ये क्वांटिटी रखनी है कांस्टेंट, तो अपने को सीधा सा दिख रहा है ए मैक्सिमम जो है it depends only on frequency omega पे, तो ओमेगा जो है उसके प्रोपोर्शनल होगी। अब अपने को ये मैक्सिमम करना है तो डेफिनेटली ओमेगा को क्या करना पड़ेगा, मैक्सिमम, तो ओमेगा मैक्सिमम सॉरी डबल करना है तो इसको डबल कर दो, हाफ करना है हाफ कर दो। अब आपको बोला है कि एक्सेलरेशन को जो डबल करना है तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी को क्या करना पड़ेगा, डबल, एम्पलीट्यूड वगैरह से कोई मतलब नहीं क्योंकि डिपेंड ही नहीं कर रहा। तो देखो इसमें option four, frequency of acceleration double will amplitude remains constant, amplitude को क्या रखेंगे कांस्टेंट, तो अपने पास ये आ जाएगा फोर। ओके, क्योंकि इसमें <clears throat> जो है वो वी मैक्सिमम होना चाहिए था, वो कांस्टेंट होना चाहिए था, वी मैक्सिमम होता है ओमेगा, ये ध्यान रखना। ओके, डिस्प्लेसमेंट ऑफ इक्वेशन दे रखी है अपने को एसएचएम के अंदर, एम्पलीट्यूड और मैक्सिमम वेलोसिटी, वी मैक्सिमम ये भी बताया, इसका ओमेगा देखेंगे। अपन सब जानते हैं, अगर इक्वेशन आपको ये दे रखी है A sine omega T plus B one cos omega T, इसको जब सोल्व करते हैं तो इस, इस इक्वेशन का जो एम्पलीट्यूड आता है वो आता है A one square plus A two square. तो यहां से अगर अपने एम्पलीट्यूड देखेंगे तो three square plus four square, this is five, unit जो भी अपने को दे रखी है, तो ये अपना आ गया फाइव। ओके, तो ये तो आ गया अपना एम्पलीट्यूड। अब वी मैक्सिमम अपन जानते हैं, V maximum equal to omega A, omega आप देखिए ओमेगा टी, ओमेगा की वैल्यू टू आ गई, ठीक है।
इंटू ये आपका फाइव आ गया तो ये आ गया टेन, यूनिट एम के सी जी एस दो भी दे रखी है, तो कहने वाला फाइव और टेन, तो ये आपका ऑप्शन हो गया फर्स्ट। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं। ओके, <clears throat> molten wax, पिघली हुई जो मोम है वो डाली जाए किसी ब्लॉक पर जिसका मास एम है, जो ऑक्सीलेट कर रहा है, तो इसमें क्या क्या होगा वो देखते हैं। देखो सिंपल सा है, आप अगर उस पर ये मान लीजिए x equal to zero, x equal to plus A, x equal to minus A. मान लीजिए ब्लॉक जब यहां पर है तब आपने उस पर थोड़ी मोम डाल दी जिसका मास स्मॉल एम है, तो इसका एम्पलीट्यूड जो पहले ए था वो चेंज होकर हो जाएगा A dash A root M upon M plus M, और इसकी जो फ्रीक्वेंसी आएगी वो भी चेंज होकर हो जाएगी root M upon M plus M. कहने का मतलब है एम्पलीट्यूड भी डिक्रीज हो गया, फ्रीक्वेंसी भी इसकी क्या हो गई, डिक्रीज हो जाएगी। ठीक है, <clears throat> तो ये पहला बोल रहा है एम्पलीट्यूड डज not change, ये गलत है, होगा। एम्पलीट्यूड इंक्रीज नहीं होगा, डिक्रीज होगा। टाइम पीरियड क्या होगा, डिक्रीज। ठीक है, <clears throat> यहाँ पर देखो, सॉरी, ये फ्रीक्वेंसी जो है वो अपनी डिक्रीज हो रही है, एफ डैश लेस देन आएगा तो फ्रीक्वेंसी डिक्रीज हो रही है, तो डेफिनेटली टाइम पीरियड क्या होगा, इंक्रीज, क्योंकि टी इक्वल टू अपन सब जानते हैं वन बाई एफ होता है, तो अगर ये डिक्रीज हो रही है तो टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, इंक्रीज। तो टाइम पीरियड यहाँ पर इंक्रीज होगा, फ्रीक्वेंसी यहाँ पर डिक्रीज होगी। ओके, तो अपना आंसर इसके अंदर आ गया फोर्थ, टाइम पीरियड क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ओके, ये अपने को दे रखा है displacement of a particle, particle का डिस्प्लेसमेंट दे, मोशन ऑफ पार्टिकल, तो ये अपन जानते हैं सब एक एस एच एम की इक्वेशन है, तो ये सिंपल हार्मोनिक तो होगा। इसकी फ्रीक्वेंसी की बात करें, अपन जनरली जानते हैं y equal to A sine या कोस जो भी लें अपन, तो cos omega t plus minus phi, omega frequency होती है जिसको अपन एंगुलर फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, और यहां पर अपन जानते हैं टाइम पीरियड होता है टू पाई अपॉन ओमेगा। यहां पर आप देखिए, यहां पर जो एंगुलर फ्रीक्वेंसी है वो आपकी टू ओमेगा है, ये है एंगुलर फ्रीक्वेंसी। तो डेफिनेटली जब टाइम पीरियड लेंगे तो ये आएगा two pi upon omega, omega की जगह टू ओमेगा, टू से टू कैंसिल तो पाई अपॉन ओमेगा। तो कहने का मतलब एस एच एम भी होगा, ठीक है, क्योंकि कोस के इसमें पावर, क्योंकि देखो एस एच एम के अंदर सिंपल सा है, अगर आपका इक्वेशन y है तो d two y upon d t two, ठीक है, ये माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई के होना चाहिए, और अपन दो बार डिफरेंशिएशन करेंगे तो आ जाएगा। अगर इसमें स्क्वायर वगैरह नहीं है तो डेफिनेटली ये आएगा, तो एस एच एम तो है, ठीक है। बात आती है टाइम पीरियड की, टाइम पीरियड इसका ये आपका हो जाएगा, तो आपका आंसर आ गया सेकंड। देखो चार पेंडुलम दे रखे हैं, same elastic support, elastic support है, इसका मतलब कि यहां से जो एनर्जी देंगे तो वो ट्रांसमिट पूरे में होगी।
ठीक है, ए और सी की लेंथ सेम है, बी की कम है और डी की ज्यादा है इनसे। ठीक है, अब यहां पर ए पर जो है एक ट्रांसवर्स डिस्प्लेसमेंट यूं दिया आपने, इसको यूं रिलीज किया, यूं ऑक्सीलेट कर रहा है। ठीक है, देखो पेंडुलम की जो टाइम पीरियड है ये डिपेंड करता है रूट एल, जी तो सबके लिए सेम है। अब ए की और सी की लेंथ सेम है, इसका मतलब ए का टाइम पीरियड और बी का टाइम पीरियड या ए के फ्रीक्वेंसी ऑसिलेशन की और बी की फ्रीक्वेंसी सेम होंगी, क्योंकि इलास्टिक सपोर्ट है तो एनर्जी तो सबको ट्रांसमिट हो जाएगी, इससे इसमें, इससे इसमें, इसमें इससे। अब यहां पर अपने एक जानते हैं रेजोनेंस, जिसको अनुनाद बोलते हैं। अनुनाद का मतलब फ्रीक्वेंसी मैचिंग, दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है, ए और सॉरी ए और सी, ए और सी की लेंथ सेम है तो इनकी टाइम पीरियड भी सेम होगा और इनकी फ्रीक्वेंसी भी सेम होगी। तो यहां पर क्या होगा कि फ्रीक्वेंसी अगर सेम है तो यहां पर रेजोनेंस होगा, रेजोनेंस के कारण क्या होगा, मैक्सिमम एनर्जी का ट्रांसफर होता है। ठीक है, जैसे रेजोनेंस ट्यूब वगैरह में, तो यहां पर भी क्या होगा, ए के द्वारा इस मैक्सिमम एनर्जी का ट्रांसफर किसको होगा, सी को होगा। ठीक है, तो ये दोनों तो रेजोनेंस में रहेंगे, जबकि इनके लोग है ये रेजोनेंस में इसमें नहीं रहेंगे। तो अब अपने को जो पूछ रहा है उसके अंदर देख लेते हैं कि मैक्सिमम वाइब्रेशन किसके आएंगे। तो देखो मैक्सिमम वाइब्रेशन सीधा सा मैंने बता दिया, रेजोनेंस होंगे तो मैक्सिमम वाइब्रेशन किसके आएंगे, सी के आएंगे, क्योंकि ये इसके साथ रेजोनेंस में। फिर सुन लो यहाँ पर टाइम पीरियड ए और सी का सेम होगा, क्योंकि लेंथ पे डिपेंड करता है, लेंथ दोनों की सेम है। तो सी जो है will vibrate with maximum amplitude, क्योंकि रेजोनेंस के अंदर वाइब्रेशन का एम्पलीट्यूड मैक्सिमम हो जाता है, जिसको अपन इंफिनिटी भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सी जो है वो मैक्सिमम वाइब्रेशन एम्पलीट्यूड से वाइब्रेट करेगा। ओके, देखिए अब अपना सेक्शन बी आता है। If a pendulum is suspended in lift, lift में अपन ने इसको लटकाया और लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रही है, तो अपन सब जानते हैं स्यूडो फोर्स वाला कॉन्सेप्ट है। लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रही है ए एक्सेलेरेशन से, एमजी अपन जानते हैं नीचे काम करेगा, स्यूडो फोर्स अपन जानते हैं नीचे काम करेगा एमजी। तो यहाँ पर जो जी इफेक्टिव की वैल्यू आएगी, सिंपल सा पता है, पूरा फोर्स लिखना चाहें तो ये हो गया जी प्लस ए। और यहाँ पर जो टाइम पीरियड होगा, नया टाइम पीरियड टू पाई, और ये आएगा रूट एल, और जी इफेक्टिव, जी इफेक्टिव की वैल्यू कितनी आएगी, जी प्लस ए। एक्चुअल में टाइम पीरियड होता है two pi root L by G. तो डेफिनेटली ये जो टी आ रहा है, टी डैश अपना आ रहा है, T dash is less than T. तो कहने का मतलब लिफ्ट ऊपर जा रही है तो टाइम पीरियड कम होगा, और वो इसलिए होगा कि जी इफेक्टिव की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जी प्लस ए, और वो किस लिए होगी, क्योंकि स्यूडो फोर्स किधर लगेगा, नीचे, हमेशा एक्सेलेरेशन के अपोजिट लगता है, एक्सेलेरेशन ऊपर तो स्यूडो फोर्स नीचे। तो यहां पर देखिए पहला कह रहा है ये then the time period will decrease, बिल्कुल सही है, टाइम पीरियड डिक्रीज हो रहा है, ये सही है।
Effective value of G बिल्कुल टाइम पीरियड इसी के कारण तो डिक्रीज हो रहा है, तो ये बात भी अपनी सही है, और ये इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है क्योंकि डिक्रीज इस कारण से हो रहा है, तो इसलिए अपन कहेंगे इसके अंदर जो अपना ऑप्शन आ जाएगा फर्स्ट दोनों सही है, और आज जो है वो इसको ए को एक्सप्लेन भी कर रहा है। Okay, next question, in a spring block system, spring block system का टाइम पीरियड अपन जानते हैं, देखो ये होता है two pi root M by K. Okay, K spring constant है। अब ये कह रहे हैं कि स्प्रिंग को, spring and mass of both length of spring, ये दोनों को हाफ कर दो है, दोनों को हाफ कर दिया जाए। तो पहली बात तो ये देखो, स्प्रिंग का जो के होता है वो inversely proportional to length, length को हाफ करेंगे तो के जो है वो डबल हो जाएगा। और वैसे भी अपन जानते हैं इक्वल लेंथ के अगर जितने पीस करते हैं फोर्स कांस्टेंट उतने टाइम्स हो जाए, तीन पीस करोगे थ्री की हो जाएगा, चार करोगे फोर की हो जाएगा। तो ये दो, दो पीस किए हैं इक्वल लेंथ के, तो यहां पर ये डबल हो जाएगा। अब देखो मास को हाफ कर दिया M by two, T dash मान लेते हैं, स्प्रिंग का कांस्टेंट हो गया टू के, लेंथ को हाफ करेंगे के डबल, तो ये अपने के पास वन बाई फोर हो जाएगा, बाहर ले आओ तो ये आ जाएगा one by two into two pi और रूट बाई एम बाई के। इसका मतलब टाइम पीरियड जो है वो पहले का हाफ हो जाएगा। लेकिन ये क्या बोल रहा है देखो, the time period of oscillation we will unchange, remains unchange, unchange, तो ये तो गलत हो गया क्योंकि हाफ हो रहा है, तो पहला तो हो गया गलत। सेकंड को देख लेते हैं, सेकंड को देख लो आप यहां से t equal to two pi upon M by K और t equal to क्या होता है टू पाई अपॉन ओमेगा, तो इन दोनों का अगर कंपैरिजन करते हैं तो साफ साफ दिख रहा है ओमेगा इक्वल टू कितना हो गया रूट के बाई एम के, तो ये बात सही है, कोई दिक्कत नहीं, ओमेगा बोल रहा है, तो स्टेटमेंट सेकंड तो सही है अपना, लेकिन फर्स्ट क्या हो गया गलत। तो ये पूछ कौन रहा है कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो केवल और केवल कौन सा सेकंड स्टेटमेंट अपना सही है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, तो अपना अगला क्वेश्चन है 138 और ये है अपना displacement velocity and acceleration are simple harmonic motion are related as the phase. अपन यहाँ पर कर लेंगे थोड़ा सा करेक्शन, और हिंदी में अगर अपन बोले तो एक दूसरे से कला में किस प्रकार संबंधित है, ठीक है, ये थोड़ा सा करेक्शन। और एक करेक्शन यहाँ पर ये है कि फोर्थ ऑप्शन में यहाँ पर वेग जो है इसकी जगह अपना विस्थापन है, ठीक है। अब अगर अपन देखें तो ये समीकरण अपन जानते हैं, x का समीकरण होता है a sine omega t, velocity का इक्वेशन होता है a omega cos omega t, और इसको अपन लिख सकते हैं a omega sine omega t plus pi by two, ठीक है। और a अपना होता है minus a omega square sine omega t, जिसको अपन लिख सकते हैं a ओमेगा स्क्वायर साइन और ये आ जाएगा ओमेगा टी प्लस पाई।
तो अगर इन दोनों को देखें एक्स को और बी ए को, तो अपन देख रहे हैं इन दोनों के अंदर जो फेज डिफरेंस आ रहा है वो अपने पास आ रहा है पाई का। इन दोनों में फेज डिफरेंस पाई, पाई का मतलब एक दूसरे के क्या हो गए, ऑपोजिट हो गए, एक दूसरे के विपरीत होंगे, ठीक है। इन दोनों के अंदर अगर एक्स में और वी में फेज डिफरेंस देखें पाई बाई टू का, और वी में और ए में देखें तो भी कितने का, pi by two, pi by two का मतलब अपन बोल सकते हैं एक दूसरे के क्या है, परपेंडिकुलर है। तो कहने का मतलब है <clears throat> एक्स में और ए में फेज डिफरेंस आ गया पाई का, अपोजिट हो गए। वी में और एक्स में, वी में और ए में, इनके अंदर फेज डिफरेंस जो आएगा वो कितने का आएगा, पाई बाई टू का। तो कहने का मतलब है इनके अंदर जो है ये एक दूसरे के बोल सकते हैं अपन परपेंडिकुलर। तो अपना ऑप्शन इसके अंदर क्या है, फोर्थ होगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा करेक्शन है, इसमें लिखा नहीं था यहाँ पर फेज, ठीक है, और हिंदी में लिखे तो कला। Okay, next question, water wave produce by a motor boat sailing on. तो जब वाटर सरफेस पर मोटर बोट चलती है तो अपन देखते हैं इसके अंदर जब वाटर बोट चलेगी तो उसके कारण जिस डायरेक्शन में चल रही है उसके अलोंग तो वेव प्रोड्यूस होंगी, लेकिन अपन देखते हैं कि वो अप एंड डाउन यूँ भी चलती है, ठीक है। तो यूँ चल रही है अलोंग द सरफेस, वो तो हो गई एक तरह से लॉन्गिट्यूडनल, अप एंड डाउन यूँ चलेगी तो वो एक तरह से कौन सी हो गई, ट्रांसवर्स। तो कहने का मतलब है मोटर बोट और वैसे भी दोनों का मिक्सचर जो होता है वो ही वेव बनती है सरफेस के ऊपर, अंदर केवल लॉन्गिट्यूडनल बनती है, सरफेस पर दोनों का मिक्सचर बनता है। तो यहाँ पर दोनों ही वेव जो है वो मोटर बोट के कारण प्रोड्यूस होंगी, लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स। देखो the intensity level of a sound wave, intensity level अपने को दे रखा है, वेव इंटेंसिटी को डबल कर दिया। तो देखो इंटेंसिटी में जो चेंज है उसका फॉर्मूला अपन जानते हैं, S L two minus S L one equal to होता है टेन लोगो बेस टेन, और ये हो गया I two upon I one. S L two plus इधर ले जाए प्लस का, ये आपको दे रखा है four decibel, four decibel plus ten log of base ten, intensity को डबल कर दिया, पहले वाले को आई मान लो, फाइनल को ये, तो ये हो गया फोर प्लस टेन, और ये आपके पास बच गया लॉग टू बेस टेन पे, और ये अपन जानते हैं कितना होता है point three zero one zero. तो कहने का मतलब ये फोर प्लस ये अप्रोक्सीमेट थ्री में आप मान लो, तो ये अप्रोक्सीमेट कितना आ जाएगा सेवन डेसिबल के इक्वल। तो फाइनल इंटेंसिटी जो होगी वो आपकी सेवन डेसिबल के इक्वल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपको एक वेव दे रखी है, ठीक है। तो वेव की इक्वेशन अपन जानते हैं y equal to sorry A sine या cos omega t plus minus k x plus phi या माइनस फाई जो भी दे।
अब एक बात तो अपन ये जानते हैं कि टी और एक्स के बीच में अगर प्लस का साइन है तो नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में चलेगी और नेगेटिव एक्स का मतलब प्लस एक्स डायरेक्शन में। तो सबसे पहले एक बात तो कंफर्म हो गई कि एक्स और टी के बीच में अपना प्लस का साइन है, इसका मतलब जो वेव चल रही है वो नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में चल रही है, तो कंफर्म है। ओके, अब बात आती है इसकी वेलोसिटी की। तो देखो यहाँ से अपन जानते हैं कि जब अपन जानते हैं कि ओमेगा टी, टी के साथ ओमेगा आएगा तो ओमेगा की वैल्यू आपकी आ रही है फिफ्टीन के, फिफ्टीन पाई। के की वैल्यू जो आ रही है एक्स के साथ हमेशा के आता है तो एक्स की वैल्यू आपके आगे टेन पाई। वेव वेलोसिटी अपन सब जानते हैं ओमेगा बाई के होता है, तरंग का वेग, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए पंद्रह पाई बटे दस पाई, फिफ्टीन पाई है ये पंद्रह। ओके, तो ये देख लो कितना आ गया one point five metre per second. तो वेव की वेलोसिटी तो 1.5 इन दो ऑप्शन में आ रही है, लेकिन ये कौन सी बोल रहा है पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन, और ये कौन सी है नेगेटिव, जबकि अपन जानते हैं कौन सी डायरेक्शन में चल रही है अपनी नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में, तो अपना आंसर होगा सेकंड। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आपको एक तरंग का समीकरण दे रखा है, फ्रीक्वेंसी इसकी ये दे रखी है। अब देखो maximum particle velocity is equal to the four times the wave velocity. तो अपन लिख लेते हैं मैक्सिमम पार्टिकल वेलोसिटी, पार्टिकल की वेलोसिटी मैक्सिमम ये फोर टाइम्स है वेव वेलोसिटी। पार्टिकल की वेलोसिटी जानते हैं अपन, ये होता है ओमेगा ए, ठीक है, और फोर और इंटू we. Omega अपन जानते हैं क्या लिख सकते हैं टू पाई एफ। ए होता है एम्पलीट्यूड, साफ दिख रहा है यहाँ पर एम्पलीट्यूड कितना है y naught, four. V equal to अपन जानते हैं v equal to क्या होता है एन लैम्डा। एन क्या है फ्रीक्वेंसी, यहाँ पर फ्रीक्वेंसी दे रखी है एफ, तो एफ यूज करेंगे तो यहाँ पर four into F into lambda. तो देखो एफ से एफ कैंसिल हो गया, एक टू कैंसिल हो गया, अपने को वैल्यू किसकी पूछी है लैम्डा की, तो लैम्डा इक्वल टू यहाँ पर ये जब ये फोर यहाँ पर आएगा तो टू एक कैंसिल हो जाएगा और आपका पास बच जाएगा, एफ कैंसिल हो ही गया, तो ये आपका आ गया pi y naught by two. बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। ओके, तो अपना ऑप्शन हो गया pi y naught by two second. Next question देखिए, दो वेवलेंथ दे रखी है, velocity of sound, number of beats. Number of beats का मतलब क्या होता है डिफरेंस इन फ्रीक्वेंसी, दोनों की फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस जो ज्यादा है उसमें से कम वाली सब्ट्रैक्ट कर दो, घटा दो, सिंपल सा है। तो जिसकी लेंथ अब अपन जानते हैं फ्रीक्वेंसी एन इक्वल टू होता है we by lambda, तो जिसकी लैम्डा ज्यादा उसकी क्या होगा फ्रीक्वेंसी कम आएगी। तो यहां से अपन लिख लेते हैं N two minus N one V upon lambda two minus V upon lambda one. देखो वी कॉमन ले लेते हैं, वेलोसिटी दे रखी है three ninety six, one upon lambda two point nine metre में, क्योंकि ये मीटर पर सेकंड में है, माइनस वन अपॉन वन, इसको सॉल्व कर लो तो ये आ गया थ्री नाइनटी सिक्स, ये आ जाएगा ten by nine, nine LCM आ गया तो ये बच गया आपका वन बाई नाइन। सॉल्व कर लो इसको, ये वन बाई नाइन आएगा, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं।
ये आ रहा है शायद, ठीक है। तो बिट फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? 44। बिट का मतलब ही होता है डिफरेंस इन फ्रीक्वेंसी, दोनों की फ्रीक्वेंसीज में difference. Okay, next, in stationary wave all the particles. देखो स्टेशनरी वेव के अंदर ये नोड, ये नोड, ठीक है, ये अपन जानते हैं एंटी नोड, इस तरह से अपन इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ये एंटी नोड वाले पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम, फिर कम हुआ, फिर कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, इस तरह दोनों तरफ कम होते होते नोड पर कितने आ जाते हैं? जीरो। दो नोड के बीच में जितने भी पार्टिकल होते हैं एक साथ ऊपर जाएंगे, एक साथ नीचे आते हैं, एक साथ मीन पोजीशन से पास होंगे, ठीक है। <clears throat> तो कहने का मतलब ये सेम फेज में होंगे, एक साथ ऊपर, ये पार्टिकल यहां जाके रुक जाएगा, ये यहां रुक गया, ये यहां रुक गया, इनका एम्पलीट्यूड डिफरेंट है। एक साथ ऊपर जाएंगे, एक साथ मीन पोजीशन पर आएंगे, और मीन पोजीशन से जब पास होंगे तो इनकी वेलोसिटी डिफरेंट होंगी, होंगे एक साथ, क्योंकि v equal to अपन जानते हैं मैक्सिमम वेलोसिटी क्या होती है, ओमेगा ए, ओमेगा सेम है लेकिन एम्पलीट्यूड सबका क्या है, डिफरेंट। इस पार्टिकल का मैक्सिमम, तो इसका मतलब एम ए वाला एंटीनोड वाला पार्टिकल जो है वो सबसे ज्यादा वेलोसिटी से पास होगा, फिर ये वो कम और कम और कम, और इस पार्टिकल की वेलोसिटी कितनी होती है, जीरो। कहने का मतलब सिंपल है, दो नोड के बीच में जितने भी पार्टिकल है उन सब का वो सब सेम फेज में होते हैं, एक ही नोड के दोनों साइड के पार्टिकल अपोजिट फेज में होते हैं, ठीक है। तो यहां पर ये पूछ रहा है कि all the particles on either side of a node vibrate in same phase, नहीं, in the region between two nodes vibrate in the same phase, एक नोड के बीच में सेम फेज में वाइब्रेट करते हैं, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये एक आपके पास ऑर्गन पाइप है, आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी है 425, 425, 595 और 765 हर्ट्ज, ठीक है। अपन इसको किसी बड़े से बड़े नंबर से डिवाइड करके देखते हैं, और बड़े से बड़ा नंबर आप देख लो 85 है, 85 से डिवाइड कर लो, 85 डिवाइडेड बाई इसको भी 85, this is also divided by 85, ये भी 85, ये आ गया कितना 5, ये आ गया आपका 7, देख लो, और ये आ गया आपका 9। तो इसका मतलब इसमें केवल ऑड हार्मोनिक्स बन रहे हैं। ऑड हार्मोनिक्स का मतलब हिंदी में बोले तो सनादि बन रहे हैं, विषम सनादि बन रहे हैं। तो डेफिनेटली जो पाइप आ गया वो तो कौन सा हो गया अपना, क्लोज्ड, बंद पाइप बन गया, ठीक है, बंद पाइप तो आ गया, तो ऑप्शन पहले या दूसरे में से कोई होगा। अब बात आती है इसकी लेंथ। अब देखो अगर इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की बात करें मूल आवृत्ति की बात करें तो साफ दिख रहा है इसकी मूल आवृत्ति 85 और जो बड़े से बड़े नंबर से आपने डिवाइड किया, यहाँ पर मूल आवृत्ति 425 नहीं होगी क्योंकि ये फिफ्थ हार्मोनिक है, फिफ्थ हार्मोनिक फंडामेंटल नहीं होती, मूल नहीं होती। फंडामेंटल कौन सी होती है? फर्स्ट हार्मोनिक, तो इसलिए ये फंडामेंटल आपकी ये आ गई। अब फंडामेंटल अपन जानते हैं, इसके अंदर ये ए होता है, ये एन होगा, ये आ गया, ये लैम्डा बाई फोर होगी, सब कुछ अपन ने सोल्व किया है। और ये अपन जानते हैं कितना होता है, V by four L equal to eighty five. तो इसको अगर अपन सोल्व करेंगे तो आपको देखो वेलोसिटी 340 दे रखी है, 340 अपॉन फोर, ठीक है, लेंथ आपको चाहिए और इक्वल टू कितना आ गया 85। ये भी शायद 85 ही आएगा, तो एल की वैल्यू आ गई 1 मीटर। सोल्व कर लो आप इसको, एल की वैल्यू 1 मीटर आ जाएगी। तो fundamental frequency V by four L, V दे रखा है, तो ये 1 मीटर इसका मतलब क्लोज हो गया और इसकी लेंथ आ गई 1 metre. Okay, next fundamental frequency of vibrating of vibrating organ pipe. Fundamental इतनी है, अब पाइप के बारे में अपने को बोला नहीं, पाइप के बारे में नहीं बोला तो या तो क्लोज होगा, क्लोज के अंदर ये हो गई 100, अगली आएगी 300, अगली आएगी 500, ये, ये हो गई फंडामेंटल, ये हो गया आपका फर्स्ट ओवरटोन, ये हो गया आपका सेकंड ओवरटोन। अगर ये ओपन पाइप है तो 100, 200, 300 और ये इस तरह से, तो ये तो आ गई आपकी फंडामेंटल, ये आ गया आपका फर्स्ट ओवरटोन, ये आ गया आपका सेकंड ओवरटोन। तो अब जो ऑप्शन बोल रहा है वो देख लो, the first overtone is this, तो फर्स्ट ओवरटोन ठीक है आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं क्योंकि पाइप के बारे में तो पता नहीं, ये सही है आपका। The first overtone में भी ये नहीं है, कोई सा भी नहीं है, फर्स्ट ओवरटोन ये देख लो चाहिए, ये गलत हो गया। फर्स्ट ओवरटोन में भी 300 आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। The second overtone में भी 300 ये आ रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं। इसका मतलब अपना गलत कौन सा हो गया, सेकंड। तो इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट के बारे में पूछा था तो अपना रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया second. Okay, next, Doppler effect is applicable for, तो डॉपलर इफेक्ट तो लाइट में भी पढ़ा है आपने और साउंड में भी पढ़ा है, तो दोनों में ही होता है, तो इसमें तो कुछ बताने की बात ही नहीं है, तो यह आ जाएगा फोर्थ। ठीक है, Doppler shift is frequency does not depend velocity of sound, velocity of source, इन पे डिपेंड करती है, लेकिन उनके बीच में डिस्टेंस पर। अगर आपके पास ये कोई लिसनर है सुनने वाला, ये आपके पास सोर्स है, वो चाहे यहाँ रहे चाहे यहाँ रहे यहाँ रहे यहाँ रहे, अगर यहाँ से एन की फ्रीक्वेंसी की वेव चल रही है इसके पास एन डैश ही पहुंचेगी, चाहे वो यहाँ चाहे यहाँ चाहे यहाँ, इनका मतलब इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है उस पर डिपेंड नहीं करता, इनकी वेलोसिटीज पे डिपेंड करता है। तो वेलोसिटी ऑफ सोर्स ऑब्जर्वर सब पे डिपेंड करता है, तो distance from the source to the listener इस पे डिपेंड नहीं करता। Okay, next, sound velocity is maximum. So sound velocity Inversely proportional to molecular weight. हालांकि गामा भी आता है, लेकिन वैसे तो वी साउंड क्या होता है, root gamma R T upon molecular weight. लेकिन यहां पर जब वैल्यू पुट करें अपन गामा की, ये सेवन बाई फाइव आएगी, लेकिन इन बाकी के कंपैरिजन में मॉलिक्यूलर वेट इसका बहुत कम है। तो अगर आप कैलकुलेट भी करोगे हीलियम और इनका भी ज्यादा कंपैरिजन का कर सकते हो, मिनिमम पूछ मैक्सिमम पूछिए तो मिनिमम वाले तो एच टू और हीलियम। तो <clears throat> कहने का मतलब है जो वेट आएगा वो ज्यादा कम होगा किसके कंपैरिजन में, गामा, क्योंकि गामा डायमो एटॉमिक का कितना होता है, द्विपरमाणु का सात बटे पांच, और वो होता है डाई एटॉमिक, ये होता है seven by five one point four, और मोनो एटॉमिक जो होगा उसका आएगा five by three one point six. तो कोई ज्यादा डिफरेंस इनमें आता नहीं, तो ज्यादा जो डिफरेंस आएगा, फर्क जो पड़ेगा वो किसका पड़ेगा, मॉलिक्यूलर वेट का। सबसे कम मॉलिक्यूलर वेट किसका दिख रहा है, हाइड्रोजन का, तो ये हाइड्रोजन की ही होगी। Okay, next question, a sound wave is passing through air column in the form of compression and rarefaction. ठीक है, और साउंड वेव एयर कॉलम में कंप्रेशन रेयरफैक्शन। कंप्रेशन क्या होता है, जहां पर प्रेशर मैक्सिमम हो, प्रेशर चेंज मैक्सिमम हो। रेयरफैक्शन जहां पर प्रेशर चेंज क्या हो, मिनिमम हो। और देखो जब साउंड वेव किसी मीडियम में से पास होती है तो लाप्लास करेक्शन जो था उसके अंदर यही था, लाप्लास ने क्या माना था कि वो एक तरह का एडियाबैटिक प्रोसेस है। एडियाबैटिक प्रोसेस के अंदर क्या होता है, कोई भी हीट एक्सचेंज नहीं होता। ये बोल रहा है कि डेंसिटी रिमेन्स कांस्टेंट नहीं होगी, बॉयल्स लॉ का फॉलो होता है नहीं होता, क्योंकि बॉयल्स लॉ के अंदर क्या होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, ये तो न्यूटन का था, उसके बाद में लाप्लास ने करेक्शन बताया था। ठीक है, बल्क मॉडल्स तो कांस्टेंट होता है, उसमें कोई ऑक्सीलेशन का मतलब ही नहीं। तो कहने का मतलब there is no heat transfer, क्योंकि लाप्लास के अकॉर्डिंग क्या होता है कि हीट ट्रांसमिट जो एडियाबैटिक प्रोसेस है तो कोई हीट ट्रांसमिट नहीं होगा। तो बेटा ये अपने 150 क्वेश्चंस अपने कंप्लीट है। ठीक है, आशा करते हैं आपको सबको समझ में आया होगा। Best ऑफ लक, जय CLC, thank you.